नमस्कार किसान भाई, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल Creative Kisan. सब्जी की खेती करने वाले किसान अक्सर फसल में लगने वाले रोग और कीट से काफ़ी परेशान रहते हैं, क्योंकि इन कीटों का सीधा असर पड़ता है हमारे उत्पादन पर। फिर किसान भाई इन रोग और कीटों से निपटने के लिए कई तरह के रासायनिक कीटनाशकों का छिड़काव करते हैं। इन रासायनिक कीटनाशकों के छिड़काव से हमारी फसल जहरीली होती है और मिट्टी की उपजाऊ क्षमता भी कम होती है, साथ ही साथ हमारे बहुमूल्य पैसे की बर्बादी भी होती है। इसलिए आज मैं इस Video में फसल में लगने वाले कीट और रोग से बचने के लिए एक ऐसा देसी नुस्खा लेकर आया हूँ, जिसके प्रयोग से फसल में रोग और कीट भी नहीं लगेंगे और मिट्टी की उर्वरक क्षमता भी बढ़ेगी, यानी एक पंथ दो काज। नुस्खे का नाम है neem ki khali. neem ki khali नीम के फल नींबोली और नीम की पत्तियों से बनती है। आज हम इस Video में neem ki khali को कैसे आप घर पर बना सकते हैं, neem ki khali के क्या-क्या फ़ायदे हैं, neem ki khali का उपयोग खेत में कैसे करें, इन तीनों विषयों पर एक-एक करके Video में आगे बात करेंगे, इसलिए Video को अंत तक ज़रूर देखें। सबसे पहले बात करते हैं कि neem ki khali को घर पर कैसे बनाएं। आप नींबोली को तोड़कर इसे इकट्ठा करके इसे अच्छे से सुखा लीजिए, फिर इसे पीसकर इसका पाउडर बना लीजिए। उसके बाद नीम की पत्तियों को भी सुखाकर उन्हें भी पीसकर उसका पाउडर बना लीजिए। फिर इन दोनों को बराबर क्वांटिटी में लेकर अच्छे से मिला लीजिए। इस तरह आप घर पर ही neem ki khali बना सकते हैं। अब आते हैं हमारे दूसरे पॉइंट, neem ki khali के क्या-क्या फ़ायदे हैं। वैसे तो neem ki khali के अनेक फ़ायदे हैं, पर मैं आपको कुछ महत्वपूर्ण फ़ायदे बताना चाहता हूँ ताकि आप ये जानकर neem ki khali का उपयोग अवश्य करें। पहला, neem ki khali में पौधे की वृद्धि के लिए ज़रूरी एनपीके यानी नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम पूर्णतः प्राकृतिक रूप से मिलते हैं। इसके अलावा neem ki khali में ये सारे तत्व जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये भी मिलते हैं। इस तरह हमारा एनपीके का खर्च भी बच जाता है। नंबर टू, खेत में neem ki khali डालने से पौधे की जड़ें सफ़ेद चींटियों, दीमक, फफूंद, जड़ नष्ट करने वाले छोटे कीट आदि कई कीटों से जड़ों की रक्षा करती है। इसका कारण यह है कि neem ki khali में प्राकृतिक रूप से आठ से दस परसेंट नीम के तेल के अंश होते हैं और नीम का तेल एक प्राकृतिक पेस्टिसाइड है जिससे कीड़े दूर भागते हैं। नंबर थ्री।
एक रिसर्च में पता चला है कि मिट्टी में नीम की खली डालने से मिट्टी की उपजाऊ क्षमता बढ़ती है। इसका साइंटिफिक रीज़न यह है कि नीम की खली में एक ऐसा तत्व होता है जो कि मिट्टी में मौजूद नाइट्रोजन कंपाउंड को नाइट्रोजन गैस में बदलने वाले बैक्टीरिया को रोकता है। इससे पौधे के लिए ज़रूरी नाइट्रोजन की उपलब्धता मिट्टी में बनी रहती है। मिट्टी की उपजाऊ क्षमता बढ़ती है तो हमारा उत्पादन बढ़ता है, हमारा उत्पादन बढ़ेगा तो सिंपल हमारी आमदनी भी बढ़ेगी। नीम की खली डालने से पौधे हरे भरे बनते हैं क्योंकि ये क्लोरोफिल को बढ़ाता है। इससे पौधे के जड़ व तने मजबूत होते हैं, जिससे स्वस्थ पौधे तैयार होते हैं। नंबर फाइव, नीम की खली खेत में एक बार डालने के बाद यह पूरा सीजन चलती है, इसलिए जल्दी जल्दी और बार बार डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती। नंबर सिक्स, अन्य खादों से अलग नीम की खली फसल पर दोहरा प्रभाव डालती है। एक तरफ तो यह पौधे के लिए ज़रूरी पोषक तत्व जैसे एनपीके इनको प्रोड्यूस करती है, वहीं दूसरी ओर पौधे को रोग व कीटों से बचाकर पौधे की वृद्धि में आने वाली रुकावटों को रोकती है। नीम की खली से फसल की पैदावार 20 से 25% तक बढ़ जाती है। वहीं दूसरी ओर नीम की खली से उत्पन्न अनाज में घुन और कीट लगने की संभावना भी खत्म हो जाती है। नंबर सेवन, नीम की खली यूरिया से बेहतर, क्योंकि यूरिया खेत में मौजूद पोषक तत्व को खींचने का काम करता है। इससे कुछ समय के बाद मिट्टी की क्वालिटी खराब हो जाती है। वहीं नीम की खली खुद ही पोषक तत्वों से भरपूर है, इससे मिट्टी की उपजाऊ क्षमता बढ़ती है और मेंटेन रहती है। नंबर एट, केमिकल कीटनाशक कीटों के नर्वस सिस्टम पर असर डालते हैं, लेकिन इनके लगातार इस्तेमाल से कीटों की नस्ल में प्रतिरोधी गुण उत्पन्न हो जाते हैं, जिससे एक समय के बाद केमिकल कीटनाशकों का छिड़काव बेअसर होने लगता है। एग्जाम्पल के लिए आज से कुछ वर्ष पहले नगर पालिका द्वारा मच्छरों को मारने के लिए डीडीटी का छिड़काव किया जाता था। पहले तो इसके काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिले, लेकिन कुछ समय के बाद डीडीटी के छिड़काव से भी मच्छरों का मरना बंद हो गया। जबकि नीम की खली कीटों के ऊपर हार्मोनल इफेक्ट डालता है, जिससे कीटों का पौधों को खाना व प्रजनन करना रुक जाता है। साथ ही कीटों में इसके प्रतिरोधी गुण उत्पन्न नहीं होते हैं। तो ये सारे फायदे थे जो हमें नीम की खली को खेत में डालने से मिलते हैं। अब सवाल आता है कि नीम की खली का उपयोग कैसे करें। तो आप नीम की खली का उपयोग दो तरह से कर सकते हैं, पहला खाद के रूप में, दूसरा कीटनाशक के रूप में। पहले हम बात करते हैं कि खाद के रूप में नीम की खली का उपयोग कैसे करें।
मिट्टी की गुड़ाई करके यानी मिट्टी की ऊपरी परत को खोदकर नीम की खली चूर चूर करके मिक्स कर दीजिए। कम से कम छः इंच गहरी गुड़ाई करके नीम की खली फैला दें, जिससे मिट्टी की गहराई तक खाद पहुंच जाए। एक एकड़ के खेत करीब 100 से 150 केजी तक नीम की खली लगती है। अब बात करते हैं कि नीम की खली का कीटनाशक के रूप में कैसे उपयोग करें। एक केजी नीम की खली के पाउडर को कपड़े की पोटली में बांधकर रात भर पानी में डुबोकर रखें व दूसरे दिन सुबह रस निचोड़ने के बाद जो रस हमें मिलेगा उसमें 10 लीटर पानी मिला ले। इस घोल को पूरे खेत में महीने में एक बार स्प्रे करें। अगर आपको 20 लीटर घोल बनाना है तो 2 केजी नीम की खली ले और 30 लीटर बनाना है तो 3 केजी। इस स्प्रे से पौधे को रोग नहीं लगते, बीमारी का संक्रमण नहीं फैलता है और कीट नष्ट हो जाते हैं। इस तरह आप नीम की खली का उपयोग खाद एवं कीटनाशक दोनों के रूप में कर सकते हैं। भाइयों, नीम का पेड़ प्रकृति के द्वारा मानव जाति को दिया गया एक अनुपम उपहार। नीम से तैयार किए गए उत्पादकों का कीट नियंत्रण अनोखा है। इस कारण नीम से बनाई गई कीटनाशक दवाएं विश्व में सबसे प्रसिद्ध है। लेकिन इसके उपयोग को अब लोग भूल रहे हैं। इसका फायदा बड़ी-बड़ी कंपनियां नीम से तैयार किए गए प्रोडक्ट्स को महंगे दामों पर बेचकर फायदा उठा रही है। इसलिए आप हमारे बताए गए तरीके से नीम की खली का खाद व कीटनाशक घर पर ही बना सकते हैं। हाँ, 100 केजी खाद बनाना थोड़ा डिफिकल्ट ज़रूर है, पर आप शुरुआत अवश्य करें, बाकी रास्ते अपने आप ही मिल जाएंगे। आप एक क्यारी से भी शुरुआत कर सकते हैं, पर शुरुआत ज़रूर करें। अगर आपको इस Video में दी गई जानकारी अच्छी लगी है तो आप Video को लाइक और शेयर करें। अगर आपके इस Video से जुड़े हुए कोई भी सवाल तो हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। हम हमारे हर किसान भाई की कमेंट पढ़ते हैं और कोशिश करते हैं कि उन्हें उनके सवालों के जवाब मिल जाए। अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद किसान भाइयों। जय जवान जय किसान।